अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Khushbudar Chicken Pulao, जिसका टेस्ट बिल्कुल yakhni pulao की तरह होगा, लेकिन हम इसमें यखनी अलग से नहीं बनाएंगे। आप देखेंगे बहुत ही आसान तरीके से बेहतरीन आपका खुशबूदार पुलाव बनेगा और टेस्ट इसका इतना ज़बरदस्त होगा कि बार बार आप इसको बनाना चाहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले एक पैन लेंगे और इसमें एक कप यानी कि 250 ml के करीब तेल गरम कर लेंगे और तेल के गर्म हो जाने पर इसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज डाल देंगे और प्याज को यहाँ पर हमें हल्का सा गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। जब इस तरह से प्याज गोल्डन होने लगेगी, इसमें से आधी प्याज निकाल लेंगे, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब इसमें कुछ साबुत गरम मसाले डालेंगे, दो टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, एक बड़ी इलायची, दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो बादियान के फूल और चार पाँच छोटी इलायची, और हल्का सा इनको क्रैकल कर लेंगे साइड में करके, जिससे कि फ्लेवर रिलीज़ हो जाएगा इनका ऑयल के अंदर। अब इसमें एक किलोग्राम चिकन डाल देंगे और चिकन को थोड़ा सा अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। साथ ही में इसमें दो टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसी के साथ साथ हमें इसमें नमक भी डाल देना है। तो तकरीबन दो टेबल स्पून ये नमक है, ये हम इसमें डाल देते हैं। बाद में अगर ज़रूरत महसूस होगी तो हम इसमें और नमक डालेंगे। मिला देंगे इसको अच्छी तरह और साथ में दो से तीन तेज़ पत्ते भी डाल देंगे। अब इसको हम भून लेते हैं, अच्छी तरह से इसको भूनेंगे। जब तक चिकन भुन रहा है, इधर एक खुशबूदार मसाला तैयार कर लेते हैं। ये वो मसाला है जिससे कि हमारा जो पुलाव है ना, विदाउट यखनी के बनेगा, लेकिन बिल्कुल yakhni pulao जैसा बनेगा। तो इसके लिए एक टेबल स्पून सौंफ ले लेंगे, एक टेबल स्पून साबुत धनिया ले लेंगे, एक जावित्री का फूल ले लेंगे और एक तिहाई टुकड़ा ले लेंगे जायफल का, चौदह पंद्रह काली मिर्च ले लेंगे और चार छोटी इलायची ले लेंगे। इन सभी को हमें एक मिक्सी के जार में डालना है और इसको सूखा पीस लेना है। तो इसको जितना आप फाइन पीस सकते हैं उतना पीस लीजिएगा। और इस तरह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त एकदम खुशबूदार मसाला बनकर तैयार है, जिसकी वजह से हमारा पुलाव बहुत ज़बरदस्त बनकर तैयार होता है। तो अभी इसको साइड में रख देते हैं और उसी मिक्सी के जार में मैं बारह से चौदह हरी मिर्च डाल रही हूँ। टेस्ट के हिसाब से आप हरी मिर्च रख सकते हैं। आप चाहें तो हरी मिर्च को चॉप करके भी यूज़ कर सकते हैं। पेस्ट नहीं बनाना चाहते तो चॉप करके यूज़ कर लें, लेकिन मैं यहाँ पर पेस्ट बनाकर इस्तेमाल कर रही हूँ। इधर हम चिकन की तरफ आ जाते हैं। चिकन हमारा भुन चुका है, तो अब हम इसमें एक कप यानी कि 250 ग्राम के करीब दही डाल देंगे। साथ में इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर भी डाल देंगे। इसको इस तरह से स्लाइसेस में कट करके डालेंगे और जो हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है वो भी हमें इसमें डाल देना है, मिला देना है इसको। अभी हमें खुशबूदार जो हमने मसाला बनाया है वो नहीं डालना है, उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अभी दही के साथ हम भून लेते हैं यहाँ पर चिकन को। और जब दही के साथ चिकन भुन जाएगा तो हम चिकन को ढककर आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे, जिससे जो हमारा चिकन है तकरीबन सेवेंटी परसेंट तक कुक हो जाएगा। बाकी की जो कुकिंग है वो चावलों के साथ कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो चिकन है ना तकरीबन सेवेंटी परसेंट कुक हो चुका है। तो इस पॉइंट पर हम इसमें पानी शामिल कर देंगे। तो जितने चावल ले रहे हैं उसका डेढ़ गुना ज़्यादा पानी लेंगे। तो मैंने ये तकरीबन चार कप चावल लिए हैं जो कि आठ सौ ग्राम है। तो मैं यहाँ पर जो पानी ले रही हूँ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ छः कप।
उबलते हुए पानी का इस्तेमाल किया है मैंने, जिससे कि इसमें बॉयल जल्दी आ जाएगी। तो ढक कर इसमें उबाल आने का वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर जब इसमें उबाल आ जाएगी पानी के अंदर, तब हमें इसमें चावल शामिल करने हैं। ये चार cup basmati long grain rice हैं, जिनको आधे घंटे पहले मैंने भिगो दिया था। इन चावलों में से पानी आपको बिल्कुल ड्रेन करके इसमें डालना है, क्योंकि ऑलरेडी जितना चावलों को पानी चाहिए उतना हम इसमें डाल चुके हैं। इसी के साथ इसमें आधे नींबू का रस भी डाल देंगे, मिला देंगे इसको। अब यहाँ पर नमक टेस्ट कर लीजिएगा, अगर ज़रूरत महसूस होती है तो डाल लीजिएगा। मैंने आधा टीस्पून के करीब डाला है। अब इसमें खुशबू के लिए हम एक टेबल स्पून kewra water भी डालेंगे। बहुत अच्छी खुशबू आती है पुलाव में kewra water से, या फिर आप रोज़ वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको ढक देंगे और इसमें एक उबाल आने का वेट कर लेंगे। जब चावलों में एक उबाल आ जाएगी, हमने जो खुशबू का मसाला बनाया था वो इसमें डालेंगे। इसी पॉइंट पर इसमें डालना है, उबाल आने के बाद, पहले नहीं डालेंगे, जिससे कि जो इसकी खुशबू है वो और भी ज़्यादा अच्छे से आती है पुलाव के अंदर। अब मिला देंगे इसको और ढक देंगे। अब ढक कर इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। बीच में थोड़ा सा जो हमने बरिस्ता बनाया था वो भी इसमें डाल देना है। तो एक चौथाई हिस्सा बरिस्ते का डाल दीजिएगा। वही जो तली हुई प्याज हमने निकाली थी, एक चौथाई हिस्सा इसमें डाल देंगे और इसको दम के लिए रख देंगे। लो फ्लेम पर तकरीबन इसको हम 10 से 12 मिनट के लिए दम करेंगे, या फिर जब तक दम कर लीजिए जब तक जो आपके चावल है ना वो हंड्रेड परसेंट तक कुक नहीं हो जाते हैं। आप चाहें तो इसके नीचे कोई हैवी बॉटम तवा या फिर जाली भी लगा सकते हैं, जिससे कि जो नीचे से आपके चावल हैं वो सिक्योर रहेंगे। तो अगर आपका हल्के तले का बर्तन है तो नीचे तवा या फिर जाली ज़रूर लगा लीजिएगा। जब तक हमारे चावल दम हो रहे हैं, हम इधर इसके लिए एक ज़बरदस्त सा Raita बना लेते हैं। मिंट Raita तैयार करेंगे, यानी कि पुदीने का Raita. एक मिक्सी के जार में आधा कप हम पुदीना डालेंगे और एक कप हम दही यूज़ करने वाले हैं। उसी में से दो टेबल स्पून इसमें दही डाल देंगे। दो हरी मिर्च डालकर इसको स्मूथली पीस लेंगे। बाकी का जो दही है उसको अच्छी तरह से फेंट कर तैयार किया हुआ मिंट का जो मिक्सचर है वो इसमें डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको भी मिला देंगे। दही की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। एक चौथाई कप पानी डाला है मैंने इसमें, अच्छी तरह से मिला देंगे। अब कुछ मसाले डाल देते हैं। आधा टीस्पून नमक, वन बाय फोर टीस्पून काला नमक और साथ में इसमें जाएगी एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च और आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और अच्छी तरह से इसको भी मिला देंगे। और इस तरह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त मिंट Raita बनकर तैयार है। बहुत टेस्टी लगता है ये पुलाव के साथ। अभी इसको रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर हमारे चावल जो है ना एकदम हंड्रेड परसेंट कुक हो चुके हैं, अच्छे से दम हो चुके हैं। अब ये सर्व करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सर्व करने से पहले हमें क्या करना है, इसको हल्का हल्के हाथों से ऊपर नीचे करेंगे इस तरह से। और इसमें हम थोड़ा सा देसी घी डालेंगे, एक से दो टेबल स्पून। जब हम इसमें देसी घी डाल देते हैं ना तो आप देखेंगे बहुत ज़बरदस्त इसमें टेस्ट में डिफरेंस आता है, बहुत ज़्यादा टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। और इसको ढक कर आठ दस मिनट के लिए सेटल होने के लिए रख देंगे। आपके पास टाइम हुआ करे तो फ़ौरन सर्व ना किया करें। जब आप गैस बंद कर दें तो आठ दस मिनट के बाद ही चावलों को सर्व करें तो आप देखेंगे चावलों का जो टेक्सचर है ना एकदम परफेक्ट रहता है। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त हमारा यहाँ पर खुशबूदार विदाउट यखनी के yakhni pulao बनकर तैयार हुआ है।
जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। आप एक बार बना कर देखिए, ये आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही आसानी से बनने वाला पुलाव है, बहुत ही इंस्टेंटली बन जाता है। और इसके साथ ये मिंट Raita बनाइए, सैलड बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा।
तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा खुशबूदार पुलाव की ये ज़बरदस्त सी रेसिपी और मुझको अपनी फ़ीडबैक्स लाजमी दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मुझे हमेशा आपके फ़ीडबैक्स का इंतज़ार रहता है। और आप मेरी वीडियो कहाँ से वॉच कर रहे हैं ये भी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके बारे में जानकर। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।